Hey guys, welcome to the Conceptuals. मेरा नाम है देवेंद्र सिंह तोमर और आज हम फिर से एक बार Part 11 देखने जा रहे हैं माइनिंग के MCQs के, जो कि सारे एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा ऐप जो है तो प्ले स्टोर में आ चुका है, तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है। Mining Sirdar, overman, foreman, mining mate, blaster और गेट 2023 के क्लासेस उसमें स्टार्ट। 2020 गेट का तो क्लासेस 1 जुलाई से स्टार्ट होगा, बाकी की क्लासेस अभी चल रही हैं। अगर आप dgms competency या फिर किसी भी अदर एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप बिल्कुल यहाँ पे आइए और तैयारी करिए। आपको लाइव लेक्चर्स, टेस्ट सीरीज और मॉक टेस्ट मिलेंगे। कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिया हुआ है तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन आज का हम देखते हैं, जिसमें कि बोलता है inside the rooms and passages and canteen should be white washed at least once in. जो कैंटीन के रूम्स हैं और जो रास्ते हैं कैंटीन के, उनकी वाइट वॉशिंग होनी चाहिए, है ना, मतलब कि हमें उनकी पुताई करनी चाहिए। तो उसकी उनकी पुताई कितने समय में एक बार होगी, ठीक है। तो बेसिकली इसमें आपके ऑप्शंस हैं। ऑप्शन नंबर 1 से 6 महीने में एक बार, या फिर 1 साल में एक बार, या फिर 2 साल में एक बार, या फिर 3 साल में एक बार। तो कितने समय में एक बार आपको ये है तो पुताई वगैरह करवानी है, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी, 3 साल में एक बार जो है तो हम ये सब करवाते हैं। चलिए अगला ऑप्शन देखते हैं, क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 2, जिसमें कि बोलता है kitchens of canteens should be painted at least once in. जो कैंटीन्स के जो किचन्स हैं, किचन्स की पेंटिंग कितने समय में एक बार होनी चाहिए? 30 दिन में एक बार होनी चाहिए, 2 महीने में एक बार होनी चाहिए, 3 महीने में एक बार होना चाहिए, कि 4 महीने में एक बार होना चाहिए? तो इसका करेक्ट आंसर है, वीडियो पॉज करके आप आंसर दे दीजिए तो ज़्यादा बेटर है। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी, 4 महीने में एक बार, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 3, जिसमें कि ये बोलता है the number member of elected members of the canteen managing committee shall be on a scale of 1 for every dash persons employed. Basically इसमें ये पूछ रहा है कि जो मेंबर्स इलेक्ट किए जा रहे हैं कैंटीन का, जो कैंटीन की जो मैनेजिंग कमेटी है, जो कि कैंटीन का पूरा का पूरा मैनेजमेंट संभालती है, तो कैंटीन का जो पूरे का पूरा मैनेजमेंट संभालती है, तो उसमें जो नंबर ऑफ मेंबर्स होंगे, ठीक है, ये क्वेश्चन में यहाँ थोड़ा गड़बड़ है, यहाँ पे जब नंबर होगा तो जो नंबर ऑफ इलेक्टेड मेंबर्स होंगे उस कमेटी में, तो वो मैनेजमेंट कमेटी में नंबर ऑफ मेंबर्स जो है तो किस पे डिपेंड करता है? वो डिपेंड करता है कि कितने वर्कर्स काम कर रहे हैं आपकी माइंस में। तो आखिर एक बंदा आपको मतलब मैनेजिंग कमेटी में अगर एक बंदा भी रखा जा रहा है तो कितने आदमियों पर हर कितने आदमियों पर एक बंदा आप रखेंगे? 1000 आदमियों पर एक रखेंगे या 500 आदमियों पर एक रखेंगे या 2000 आदमियों पर एक रखेंगे या फिर 1500 आदमियों पर एक रखेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 1000। ठीक है, हर 1000 पे एक बंदा आप लग रखेंगे मैनेजिंग कमेटी में। ठीक है, जैसे मान लीजिए आपकी माइंस में 5000 वर्कर्स हैं तो आपको 5 जो है तो मैनेजिंग कमेटी में मेंबर्स होने चाहिए। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 4, जिसमें कि ये बोलता है the members of the committee canteen managing committee shall not be more than this and shall not be less than that the dash. ठीक है, बोल रहा है कि ठीक है, मैंने जो अभी पिछले क्वेश्चन में आपको बताया उसमें तो ये बोला कि ठीक है कितने नंबर मेंबर्स होंगे, हर 1000 पे एक बंदा रखना है मैनेजिंग कमेटी में। ठीक है, अब ये जो हर 1000 पे एक रखोगे तो मतलब 10,000 वर्कर्स आपकी माइंस में काम कर रहे हैं तो आप 10 ठो मेंबर्स रखोगे मैनेजिंग कमेटी में। ऐसा नहीं है, उसमें एक लिमिट सेट कर दी है। ठीक है, कि इतने कम से कम इतने लोग होने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा इतने लोग होने चाहिए। ठीक है, तो उसमें भी क्या कंडीशन दे दी कि ज़्यादा से ज़्यादा कितने लोग हो सकते हैं, कम से कम कितने लोग हो सकते हैं, ये बताना है। तो पहला वाला ऑप्शन यहाँ पे मोर देन ये बताना है कि इससे ज़्यादा होना चाहिए, है ना, मतलब इससे ज़्यादा नहीं है, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए और इससे कम नहीं होना चाहिए दूसरे ऑप्शन में। ठीक है, तो कितने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कितने से कम नहीं होना चाहिए, ये बताना है। पहले वाले ऑप्शन जैसे कि यहाँ दिया है 10 और 5, तो 10 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 5 से कम नहीं होना चाहिए कि मैनेजिंग कमेटी में मेंबर्स। तो इसका करें ऑप्शंस हैं आपके पास, option number A 10 and 5, option number B 6 and 4, option number C 8 and 4, sorry 8 and 5 and option number D 5 and 2। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी कि 5 मेंबर से ज़्यादा नहीं होने चाहिए मैनेजिंग कमेटी में और 2 मेंबर से कम से कम 2 मेंबर्स मैनेजिंग कमेटी में होने चाहिए जो कैंटीन की मैनेजिंग कमेटी है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें कि ये बोलता है the for every mine wherein dash or more persons are ordinarily employed the owner, agent or manager shall appoint a welfare officer. हर एक माइंस में जहां पर इतने मतलब डैश में आपको यहाँ पे जो ब्लैंक दिया है इसमें बताना है कि आखिर कितने जो है तो पर्सन्स आएंगे। ठीक है, कितने पर्सन्स होने पर या फिर उससे ज़्यादा होने पर, कितने आदमी होने पर या फिर कितने उतने से ज़्यादा होने पर किसी भी माइंस में ओनर, एजेंट और मैनेजर क्या करेगा, एक वेलफेयर ऑफिसर करेगा। मतलब वेलफेयर ऑफिसर का पूछ रहा है कि कितने आदमी पर्सन आपकी माइंस में कितने आदमी वर्कर्स होने पर आपको एक वेलफेयर ऑफिसर रखना पड़ेगा। 500 आदमी होने पर, 1000 आदमी होने पर, 150 आदमी होने पर या फिर 200 या 200 से अधिक होने पर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 500 आदमी या उससे ज़्यादा होने पर आपको वेलफेयर ऑफिसर रखना। चलिए अब आप एक क्वेश्चन मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि एक वेलफेयर ऑफिसर, ठीक है, 500 आदमी पे एक रख दोगे, फिर हर कितने वर्कर्स बढ़ने पर आपको एक वेलफेयर ऑफिसर रखना है। जैसे कि आपको उसमें दिया था कि वर्कमैन इंस्पेक्टर में कि 1000 होने पर एक वर्कमैन इंस्पेक्टर आएगा हर 1000 पे, ठीक है। वैसे ही इसमें भी आपको पूछ रहा हूँ मैं कि हर कितने बंदों पे आपको हर बार एक वेलफेयर ऑफिसर रखना पड़ेगा, अपॉइंट करना पड़ेगा, ये मेन वाले वेलफेयर ऑफिसर को असिस्ट करने के लिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जिसमें कि ये बोलता है क्वेश्चन नंबर 6 है कि एक रिटर्न नोटिस देना है, ठीक है, हमें अपॉइंटमेंट के लिए, ऑथराइजेशन के लिए, discharge, dismissal, registration, every well of registration every welfare officer and of the date thereof shall be sent by manager to the chief inspector mines within dash from the date of such appointment. ठीक है, बेसिकली बोल रहा है कि अगर आप अपनी माइंस में किसी भी वेलफेयर ऑफिसर को अपॉइंट करते हो या ऑथराइजेशन देते हो कि ये बंदा वेलफेयर ऑफिसर रहेगा, या किसी वेलफेयर ऑफिसर को डिस्चार्ज करते हो या डिसमिस करते हो, उसको रजिस्टर करते हो, तो इस प्रकार के जितने भी वेलफेयर ऑफिसर्स रखोगे, ठीक है, तो आपको क्या करना है, बोल रहा है कि मैनेजर जो है, मैनेजर क्या करेगा, चीफ इंस्पेक्टर को एक नोटिस भेजेगा इसके बारे में कि भाई हमने इस दिन पे इस बंदे को अपॉइंट किया है या फिर इसका जो भी है ऑथराइजेशन, डिस्चार्ज, डिसमिसल जो भी है वो हमने किया है। तो ये जो नोटिस है उसके अपॉइंटमेंट या फिर डिस्चार्ज, डिसमिसल, रजिस्ट्रेशन से होने के कितने दिन के भीतर चीफ इंस्पेक्टर को नोटिस भेजा जाएगा, 15 दिन के भीतर, 7 दिन के भीतर, 30 दिन के भीतर या 45 दिनों के भीतर। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, 7 दिनों के भीतर। ठीक है, तो ये सारे आंसर्स आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, जिसमें कि ये बोलता है अगर if the number of persons employed in a mine is 5000 then the number of welfare officer appointed in the mine is। अगर किसी माइंस में 5000 वर्कर्स हैं तो आप कितने वेलफेयर ऑफिसर वहां पे रखोगे, 2 रखोगे, 3 रखोगे, 4 रखोगे कि 5 रखोगे? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 5 रखेंगे, सॉरी 2 रखेंगे। ठीक है, 2 वेलफेयर ऑफिसर्स हम रखते हैं यहाँ पे, 2 होगा कि 3 होगा, I think 3 होने चाहिए। 500 हर 2000 पे एक, 25, 45, हाँ 3 होना चाहिए यहाँ पे, 3 वेलफेयर ऑफिसर होगा। ये ऑप्शन गलत है, ये वाला ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, 3 वेलफेयर ऑफिसर होने चाहिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं जिसमें कि ये बोलता है कि the number of man days in the year 2014 is। देखिए अब ये आपका एक न्यूमेरिकल वाला क्वेश्चन है कि बोल रहा है इसमें the number of man days in the year 2014 is 26,500, rest days are 54 and non working days due to sick are 46।
Find the persons ordinarily employed in the mine, consider the year means 365 days। बोल रहा है 2014 में जो नंबर ऑफ मैन डेज थे, मतलब जिन जिन दिनों टोटल वर्कर्स जो थे, टोटल वर्कर्स का जो total number of working days था, मैन डेज मतलब क्या हो जाता है बेसिकली। अब चलो हम यहाँ पे कैलकुलेशन भी आपको मैं बता देता हूँ, है ना, जिसको आंसर बनता है कमेंट सेक्शन में लिख के डाल दें। देखिए बेसिकली यहाँ पर बोल रहा है मैन डेज, तो नंबर ऑफ मैन डेज हो गए आपके, ठीक है। Number of man days is equal to कितना हो गया 26,500। मतलब सभी वर्कर्स का जो total number of working days था, सभी वर्कर्स का मिला के, मान लीजिए दो वर्कर्स हैं साल में 200 दिन वर्किंग कर रहे हैं, तो एक वर्कर 200 दिन जा रहा है, तो दोनों वर्कर्स का 200 200 मिला के 400 हो गया, ठीक है। इसी प्रकार से हमें ये पता करना है कि इस माइंस में टोटल कितने वर्कर्स हैं, हमें नहीं पता। हमें ये बता दिया कि टोटल वर्कर्स का जो total number of working days था वो था 26,500, जिसमें से अगर हम रेस्ट की बात करें तो कितने दिन रेस्ट थे साल भर में, 54 रेस्ट लिए गए वर्कर्स के द्वारा। और अगर हम सिक लीव की बात करें तो टोटल कितनी सिक लीव्स थी, 46, 46 दिन जो है तो इन्होंने सिक लीव लिया है ना। तो बेसिकली एक्चुअली कितने दिन काम हुआ होगा, ठीक है, एक्चुअल में आखिर कितने दिन काम हुआ होगा, एक्चुअल वर्किंग डेज अगर हम बात करें, ठीक है, तो साल में ये 54 प्लस 46 100 दिन तो ऐसे ही बीत गया, ठीक है, 100 दिन तो काम ही नहीं हुआ, ठीक। अब 100 दिन में से हम टोटल 365 दिन में से 100 दिन अगर घटा देंगे तो हमें actual number of working days मिल जाएगा, जो कि होगा 265, ठीक है। अब actual number of working days आ गए। अब हमें ये पता करना है कि हमारे माइंस में कितने वर्कर्स काम कर रहे हैं, तो number of persons employed in 1 year, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, जो आपका टोटल मैन डेज, ठीक है, total man days divided by actual working days, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, इधर देख लीजिए, ये हो जाएगा 26,500 डिवाइडेड बाय 265, ठीक है, तो ये आपका ये कट जाएगा, बचेगा 100, तो आंसर होगा आपका 100, ठीक है।
100 is the right answer. मतलब टोटल कितने वर्कर्स आपकी माइंस में काम कर रहे थे? 100 वर्कर्स आपकी माइंस में काम कर रहे थे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 9, जिसमें कि ये बोलता है the handling figures of the mine for the year 2014-15 are as below. The OB handling is 5 lakh tons, ore production 2 lakh tons and densities of OB and ore are 2.5 and 3 respectively. Find the stripping ratio for the year 2014-15. Simple सी बात ये बोल रहा है कि एक माइंस का 2014-15 का जो पूरे साल का है जो है तो एक फिगर दे दिया कि हाँ इतना मटेरियल हैंडल हुआ। बेसिकली अगर ओबी हैंडलिंग की बात करें तो 5 लाख टन ओबी जो है तो इन्होंने निकाला साल भर में, और अगर हम प्रोडक्शन की बात करें तो इन्होंने ओर का जो प्रोडक्शन किया है वो किया है 2 लाख टन का, है ना। अब ओबी की जो डेंसिटी है वो दी हुई है 2.5 इसकी डेंसिटी है, और जो ओर है, है ना, जो आपका प्रोडक्शन वाला मटेरियल है, चाहे लाइम स्टोन हो चाहे आयरन ओर हो, जो भी है, तो उसकी जो डेंसिटी है वो है 3, ठीक है। तो ये मैं इनकी डेंसिटी दे दी। अब बोल रहा है कि स्ट्रिपिंग रेशियो पता करो, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि स्ट्रिपिंग रेशियो का फॉर्मूला क्या है। स्ट्रिपिंग रेशियो इसमें क्या बोलता है, प्रोडक्शन को डिवाइड कर दो, production divided by OB, है ना, ओबी हैंडल। तो प्रोडक्शन किस में होगा, हमेशा टन्स में होगा, ठीक है। एंड जो ओबी होगा वो किस में होगा, मीटर क्यूब में होगा, ठीक है। ओबी किस में होगा, मीटर क्यूब में होगा। तो ये आप याद रख सकते हैं, ठीक। चलिए अब आगे देखते हैं। तो हमारा हमेशा जो ओबी है वो मीटर क्यूब में होगा, लेकिन यहाँ पे ओवरबर्डन किस में दिया है, टन्स में दिया है। तो भाई पहले तो इसको मीटर क्यूब में कन्वर्ट करो, तो 5 लाख डिवाइडेड बाय 2.5, जो भी उसकी डेंसिटी है ओबी की डेंसिटी से इसको डिवाइड कर दोगे तो ये आ जाएगा 2 लाख, ठीक। ये 2 लाख आ गया ओबी, ठीक है। अब हम स्ट्रिपिंग रेशियो के इसको फॉर्मूले में रखेंगे, स्ट्रिपिंग रेशियो के, ठीक है। तो प्रोडक्शन कितना हुआ टोटल, 2 लाख हुआ, ठीक। और ओबी कितना हटाया गया मीटर क्यूब में, ये भी 2 लाख हटाया गया, ठीक है। तो स्ट्रिपिंग रेशियो कितना आ गया, 1:1 का आ गया, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, option number C is the right answer, ठीक है। तो यहाँ से ये सारी चीजें भी आप जो है तो याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 10, जिसमें कि बोलता है details of employee that is employee register is maintained in form. ठीक है, एम्प्लॉय रजिस्टर जो है या फिर जो एम्प्लॉयज़ की जो डिटेल है वो किस फॉर्म में मेंटेन की जाती है? फॉर्म ए में मेंटेन की जाती है, फॉर्म बी में मेंटेन की जाती है, फॉर्म सी में मेंटेन की जाती है या फिर फॉर्म डी में मेंटेन की जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number A, form A में मेंटेन किया जाता है। एम्प्लॉयज़ की जो डिटेल्स होती हैं, जो भी उनका मतलब किस दिन आए हैं, किस दिन उन्होंने नौकरी छोड़ी है, वो सारी डिटेल्स उसमें रहती है। ठीक है, एम्प्लॉयज़ रजिस्टर भी जिसे कहा जाता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है। ठीक है, और मैं आपको बता दूं 10 बजे डेली मेरा एक वीडियो आपको मिल जाएगा। ठीक है, आप डेली 10 बजे आइए, आपको वहाँ पे मेरा वीडियो अब अपलोड हो जाया करेगा, वहाँ पे आपको वीडियो डेली मिल जाएगा। ठीक है, तो अगले वीडियो तक, वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तब तक के लिए all the best and thank you so much.